मित्रो हिंदू धर्म में बंदरो को हनुमान जी की संतान का दर्जा दिया गया है अगर आपके घर या पिर्चत पर बार बार बंदर आते हैं तो वो आपको कुछ बताना चाहते हैं आपको कुछ संकेत देना चाहते हैं वो संकेत अच्छे भी हो सकती हो और बहुत जादा बूरे भी तो आईए वेदों के नुसार, पुराणों के नुसार और शास्त्रों के नुसार जानने की कोशिश करते हैं कि बंदर हमें क्या संकेत देना चाहते हैं अगर बंदर आपके घर पर किसी पवित्र त्युहार जैसे की दिपावली, रक्षबंदन, होली, गणेश चतूर्दी जितने भी पवित्र त्युहार होते हैं जितने भी पवित्र वरत होते हैं इसे वरत पर आपकी छट पर या आपके घर पर आते हैं आपके लिए बहुत ही जादा सुब संकेतें ये संकेत दर्शाता हैं कि आपके परिवार में हमेशा खुशिया बनी रहेगी आप जिस भी नए काईडिय को करेंगे उसमें आपको सपलता मिलेगी आपके घर के अंदर कभी भी ग्रह कलेश नहीं होगा बित्रो वेदों के अनुसार पुराणों के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार अगर आप कोई भी फल लेकर किसी भी प्रकार का एक फल लीजिए और ओम हीम कलिम धन देही देही सुआहा इस मंतर का 108 बार जाप करके अगर वो फल आप बंदर को खिलाते हैं तो इससे आपक सास्त्रों के अगर मैं मानू और वेदों के मानू तो मित्रों कभी भी गर्भवती महिला को बंदर का मुख नहीं देखना चाहिए क्योंकि यसा करने पर आपकी जो होने वाली संथाने उसके अंदर बंदरों जिससे लकषन उत्मन होते हैं तो कभी भी भूल से भी गर्भ के महिलाएं बंदर का मुख ना देके